जय माता दी मित्रों, सर्व मंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते। साल 2024 की सभी मेष राशि वालों को एडवांस में हार्दिक शुभकामनाएँ। और मित्रों, कहीं ना कहीं साल 2024 आने वाला है, जिसका टोटल अगर देखा जाए तो आठ नंबर है। क्या ये शनि का साल है? और मेष राशि वालों के लिए कैसा रहेगा, इसके बारे में चर्चा करेंगे। क्या साल 2024 भी 23 की तरह ही रहने वाला है या विशेष रहने वाला है? तो इस कार्यक्रम में हम चर्चा करेंगे साल 2023 की 10 बड़ी भविष्यवाणियाँ मेष राशि के साथ में क्या-क्या घटित होगा उसके बारे में चर्चा करेंगे। इस कार्यक्रम को डिटेल में देखिएगा और मेरे YouTube channel Astro Aaj को फेसबुक यूट्यूब में सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर अगर ये कार्यक्रम अच्छा लगा। तो मेष राशि के बारे में बात कर रहे हैं तो साल 2024 के बारे में बात कर रहे हैं तो मेष राशि यानी इसके स्वामी होते हैं आ, मंगल, इसको इंग्लिश में एरीज राशि कहा जाता है। और मेष राशि तीन नक्षत्रों से मिलकर बनी है, यानी अश्विनी नक्षत्र के चार चरण, भरणी नक्षत्र के चार चरण और कृतिका नक्षत्र का एक चरण से ये राशि बनी है। देखा जाए तो सबसे पहले साल 2024 के अंदर मेष राशि के स्वास्थ्य हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से, आपके नेचर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो उसमें अगर आप कुंडली देखेंगे तो ये मेष राशि की कुंडली बनी हुई है। ये साल की कुंडली है, लगन में ही गुरु विराजमान है, यानी यहाँ पर देखा जाए तो बहुत अच्छा हंस योग बृहस्पति द्वारा बन रहा है, यानी कि आ, साल 2024 मेष राशि के लिए बहुत ही अच्छा है। वैसे अगर देखा जाए तो मेष राशि वाले अगर देखा जाए शरीर पहनावे पे प्रॉपर ध्यान देते हैं। जनरली किसी के दबाव में काम करना मेष राशि वालों को कतई पसंद नहीं। स्वतंत्र विचारधारा वाले व्यक्ति मेष राशि वाले होते हैं, चाहे अमित शाह है, अमिताभ बच्चन है, ए नाम के जो व्यक्ति होते हैं उनको मार्केटिंग किंग कहा जाता है, यानी मार्केटिंग की स्ट्रेटजी कैसे चीज को मार्केटाइज करना है ये इनसे ज्यादा बेहतर कोई नहीं जानता है। मेष राशि वाले जो व्यक्ति देखा जाए तो तकनीक के मास्टर कहे जा सकते हैं, इसलिए बहुत बड़े इंजीनियर या ठेकेदार भी मेष राशि वाले होते हैं। साथ ही साथ देखा जाए तो मेष राशि वालों को किसी के आ, काम में टांग अड़ाना पसंद नहीं होता, लेकिन कोई व्यक्ति इनसे शत्रुता ले ले, कोई इनके बीच में टांग अड़ा दे तो ये उसको छोड़ते भी नहीं है, याद रखिएगा। साल 2024 में अगर देखा जाए तो मेष राशि का मंगल द्वारा रोचक योग बन रहा है, यानी मंगल त्रिकोण भाव में बैठे, यानी साल 2024 में आ, मंगल लग्नेश और अष्टमेश दोनों के दोनों है, यानी कि पूरा साल देखा जाए तो आप अपने शरीर को तंदुरुस्त करने में, फिट करने में प्रॉपर आपका साल 2024 में ध्यान रहेगा, हेल्थ में ध्यान रहेगा। मेष राशि वाले अपने हेल्थ को फिट करने के लिए, अपने मोटापे को ठीक करने के लिए, गठीला वजन करने के लिए योगा करने वाले हैं, जिम करने वाले हैं। और जैसा मैंने बताया कि बृहस्पति अगर देखा जाए आपके लगन में बैठा है, हंस योग का निर्माण करा रहा है, तो कहीं ना कहीं आपके लुक में बड़ा ड्रास्टिक चेंज आने वाला है। मेष राशि वाले साल 2023 में अपने लुक में बड़ा बदलाव करके पतले और बड़े आकर्षित लगने वाले हैं, चाहे महिलाएं हैं चाहे पुरुष हैं, लोग जमकर उनके व्यक्तित्व की तारीफ करने वाले हैं। आध्यात्मिक बदलाव आने वाला है। मेष राशि वाले जनवरी से ही अपने अंदर आध्यात्मिक परिवर्तन लाने वाले, यानी कहीं ना कहीं किसी मंत्र, किसी पूजा पाठ, किसी बुक को फॉलो करने वाले और अपने जीवन के अंदर कुछ पॉजिटिव बदलाव लाने वाले। लगन में गुरु है तो बुरी आदतें, खाने पीने की आदतें भी साल 2024 के अंदर मेष राशि की छूटती हुई नजर आएगी। साथ ही साथ देखा जाए तो 12 महीने के अंदर चार महीने ऐसे हैं मेष राशि के जो थोड़े हेल्थ के लिए परेशान मेष राशि को कर सकते हैं। वो महीने मार्च 2024, जून 2024, अगस्त 2024 और दिसंबर 2024। इसमें हेल्थ की समस्या, पेट की समस्या, दर्द की समस्या, फूड इन्फेक्शन की समस्या रह सकती है। अन्यथा आठ महीने बहुत ही अच्छे, यानी देखा जाए तो साल 2024 के अंदर मेष राशि के आध्यात्मिक बदलाव आएगा, बुरी जो आदत है वो छूटती हुई नजर आएंगी। जो लोग आपकी कंप्लेंटें कर रहे थे ना, तो कहीं ना कहीं आ, साल 2024 में हंस योग जो गुरु का बन रहा है, वही लोग आपकी तारीफ करेंगे। बस साल 2024 को आने दें। साथ ही साथ देखा जाए तो मेष राशि वाले अगर देखा जाए तो धन कमाने के लिए अगर देखा जाए तो सबसे सफल राशि मेष राशि होती है। मेष राशि वाले खूब जीवन के अंदर मेहनत करते हैं, खूब धन भी अर्जित करते हैं। खासकर देखा जाए तो इनका जो शौक होता है, जो इनका इंटरेस्ट होता है, वो इलेक्ट्रॉनिक गैजेट के अंदर होता है। घूमने फिरने का इनका शौक होता है, खाने पीने का इनका शौक होता है। यानी काफी अगर ये धन अर्जित करते हैं ना मेष राशि वाले, तो जनरली इन चीजों में खर्चा करते हैं। यानी इलेक्ट्रॉनिक आइटम में इनके पास महंगे से महंगे गैजेट, कंप्यूटर देखे जा सकते हैं। खाने पीने में टॉप मोस्ट रेस्टोरेंट में ये जाते हैं, कपड़े ये ब्रांडेड पहनते हैं, तो कहीं ना कहीं परफ्यूम का इनको शौक होता है और कहीं ना कहीं देखा जाए तो घूमने फिरने का इनको शौक होता है। तो इसमें काफी अच्छा पैसा ये खर्च करने करते हैं। साथ ही साथ देखा जाए तो पैसा डबल करने के लिए मेष राशि वाले अक्सर लोग क्या करते हैं कि शेयर, स्टॉक मार्केटिंग या प्लॉटों के अंदर धन निवेश करते हैं और जिससे कि इनको आने वाले पाँच साल दस साल में वही प्लॉट, वही जो शेयर है बहुत अच्छा रिटर्न करते हैं, जिससे ये अमीर हो जाते हैं। क्योंकि देखा जाए तो मेष राशि ऐसी राशि है जनरली जो पैसे कमाने के लिए बहुत सफल राशि कही जाती है। मेष राशि वाले जातक और जातक जातिका कहीं ना कहीं जीवन में अच्छे धनवान कहे जा सकते हैं। अपनी बुद्धि से ये ये लोग अच्छे जगह पे पैसे इन्वेस्ट करते हैं और बड़ा लाभ होता है। साल 2024 में देखा जाए तो कहीं ना कहीं धन का मामले में देखा जाए तो धन की स्थिति साल 2024 में बहुत अच्छी है। बुध और शुक्र एक साथ होने से एक्स्ट्रा इनकम के योग आपके बनते हैं, यानी कहीं ना कहीं दो जगह से आपको इनकम प्राप्त होगी। जो नौकरी करते हैं तो वो कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा करेंगे, जो व्यापार करते हैं तो वो कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं निवेश करके एक्स्ट्रा सोर्स इनकम के बनाएंगे और ये जो योजना उनकी अच्छी रहेगी। साथ ही साथ साल 2024 जो आठ नंबर का साल है, अगर आप इसको एकल करते हैं तो इसमें मेष राशि वालों को खूब बड़ा धन का लाभ हो रहा है या रुका हुआ बड़ा धन इनको मिलेगा। खासकर देखा जाए तो मार्च 2024 से लेकर अक्टूबर 2024 तक देखा जाए तो इस समय पे आपका विपरीत राजयोग बनेगा, जो कि आपको बड़ा धन लाभ, बड़ी डील, बड़ा गेन आपको दे सकता है मार्च से अक्टूबर के बीच में। साथ ही साथ देखा जाए साल 2024 में आपको कुछ बातों का सावधान सावधानी भी रखनी है मेष राशि को। टी, एन और वाई अक्षर से जिनके नाम की स्टार्टिंग होती है, जिनके नाम टी, एन, वाई अक्षर से है, इन लोगों से धन संबंधी अगर लेन देन साल 2024 में कर रहे हैं तो थोड़ा सावधानी बरते। ऐसे अगर मित्र हैं, ऐसे अगर रिश्तेदार हैं तो उनसे बिल्कुल भी आपको लेन देन करना है तो थोड़ा सावधानी से सावधानी बरते, कागजों पे लेन देन करें, नहीं तो आपका धन ये डुबा सकते हैं, अपने मतलब के लिए आपको नुकसान दे सकते हैं। साथ ही साथ देखा जाए इस साल आ, साल 2024 में मेष राशि वाले बड़ा वाहन खरीदने वाले हैं, प्रॉपर्टी खरीदने के प्रबल योग साल 2024 में बन रहा है। तो कुल मिला के देखा जाए तो मेष राशि का साल 2024 आठ का जो नंबर है वो धन के लिए बहुत अच्छा है, विपरीत राजयोग बन रहा है। साल 2024 में अगर देखा जाए तो तीसरी घटना के बारे में बात करें तो बुध भाई आपके अष्टमेश बैठे हैं, यानी अष्टम भाव में बुध बैठे हैं, तो कहीं ना कहीं भाई बहनों से आपके रिलेशन मजबूत होने वाले हैं। भाई बहनों से जो वाद विवाद थे वो आपके समाप्त हो रहे हैं, चाहे प्रॉपर्टी का वाद विवाद हो, चाहे हिस्से के बंटवारे का जो वाद विवाद है या मानसिक वाद विवाद है, वो सॉल्व होता हुआ नजर आ रहा है। और देखा जाए तो भौतिक वस्तु को लेकर जो रिलेशन खराब हो गए थे, जैसा मैंने कहा किसी जमीन या किसी चीज को लेकर, जो रिश्ते खराब हो गए थे वो सुधरते हुए नजर आ रहे हैं। खासकर फरवरी से लेकर और सितंबर 2024 में आपसी बैठक करके आप उस वाद विवाद को सॉल्व करने वाले हैं, याद रखिए। तो कुल मिला के देखा जाए तो अष्टमेश बुध भी यहाँ पर बहुत अच्छा काम करने वाला है। जो पारिवारिक वाद विवाद था वो भी बैठकर आप सॉल्व करने वाले हैं। पांचवी घटना के बारे में बात करें तो पारिवारिक जीवन में वो घटित होगी, यानी चतुर्थ के स्वामी चंद्रमा पंचम भाव में स्थित है, तो परिवार की स्थिति साल 2024 में बहुत ही अच्छी है। शुक्र मंगल, शुक्र पे देखा जाए तो मंगल की अष्टम दृष्टि है, तो कहीं ना कहीं प्रॉपर्टी खरीदने के साल 2024 में योग बनते हैं, या प्रॉपर्टी का आप रेनोवेशन करा सकते हैं, ऐसा योग बन रहा है। साथ ही साथ साल 2024 में नया मेहमान घर के अंदर आ सकता है, यानी कोई बेबी का जन्म हो सकता है, या फिर कोई पुत्र वधु या कोई वधु आ सकती है, यानी नया मेहमान या तो बच्चे के रूप में या वधु के रूप में या वर के रूप में आपके घर में साल 2024 में बढ़ेगा। तो पारिवारिक स्थिति में रुके हुए काम फैमिली मेंबर के होते हुए नजर आ रहे हैं। साथ ही साथ देखा जाए तो आप बात कर लेते हैं मेष राशि वाले उनकी जिनकी संतान है, तो संतान भाव के बारे में बात कर लेते हैं, ये छठी घटना है। तो वैसे अगर देखा जाए तो जनरली अगर मेष राशि वालों की संतान विद्या करियर पे मेष राशि वाले खूब अपनी संतान को आगे बढ़ाने में धन खर्च करते हैं, उनको अच्छी जगह से शिक्षा देते हैं, अच्छा धन लगाते हैं, प्राय इनकी संतान टॉप पोजीशन पे होती है। वैसे भी मेष राशि वालों की संतान चाहे एक है चाहे दो है, वो अच्छी पोजीशन में होती है। साल 2024 के अंदर अगर संतान के लिए देखा जाए, सूर्य द्वारा चक्र नाम का राजयोग बन रहा है, जो संतान के लिए चाहे छोटी है चाहे बड़ी है, उनके लिए बड़ा लाभकारी है साल 2024। पहले हम छोटी संतान के बारे में बात कर लेते हैं। एक वर्ष से 18 साल की जो छोटी संतान है साल 2024 में विद्या में करियर में उनका परफॉर्मेंस जबरदस्त रहेगा। विद्या में देखा जाए तो उनके टॉप मोस्ट अंक नजर आते हुए नजर आएंगे। राज्य स्तर या अंतर्राष्ट्रीय स्तर का कोई सम्मान आपकी संतान को मिल सकता है और बहुत सारी प्रतियोगिता में आपकी संतान जीतने वाली ऐसा योग नजर आ रहा है। यानी संतान का कहीं ना कहीं देखा जाए साल 2024 बहुत अच्छा है, टॉप परफॉर्मेंस वाला रहेगा। और संतान का जो ध्यान है वो कला, संगीत, नृत्य या तैराकी की ओर साल 2024 के अंदर जाने वाला है। यानी कुल मिला के अगर आपकी संतान 1 से 18 वर्ष की है तो बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है। और अगर बड़ी संतान है यानी 18 से बड़ी संतान है तो साल 2024 में सरकारी परीक्षा के अंदर बेस्ट रिजल्ट आपकी संतान को प्राप्त होगा। संतान की विद्या, करियर के लिए साल 2024 बहुत अच्छा है, उसमें अच्छे अंक, अच्छी सफलता आपकी संतान को मिलेगी। विदेशी यात्रा आपकी संतान की हो सकती है या घर से दूर शिक्षा ग्रहण करने के भी बड़ी संतान के योग बनते हैं। तो छोटी संतान हो या बड़ी संतान हो मेष राशि की, साल 2024 दोनों के लिए अच्छा है। अब सातवीं घटना के बारे में बात करें तो वो होगी नौकरी भाव में। नौकरी भाव में वैसे देखा जाए तो मेष राशि वाले देखा जाए तो अपनी मेहनत से छोटे पद से बड़े पद पे पहुंच जाते हैं, क्योंकि नौकरी में इनका अच्छा डिसिप्लिन और समझदारी सूझबूझ होती है, अपना काम टाइम पे करते हैं, इसलिए ये ये छोटी पोस्ट से बड़ी पोस्ट में पहुंच जाते हैं, अपने काम में मास्टर होते हैं, सबका करियर में हाथ बटाने वाले होते हैं, सबके दुख दर्द दूर करने वाले होते हैं, चाहे बॉस हो चाहे आपके कलीग हो। तो मेष राशि का जनरली स्वभाव हेल्पफुल होता है करियर के अंदर। साल 2024 के अंदर देखा जाए तो भाई बुध द्वारा विपरीत राजयोग बन रहा है, यानी साल 2024 के अंदर करियर के अंदर बड़ा यू टर्न, ये यू टर्न आने वाला है। यानी देखा जाए साल 2024 नौकरी में डबल इफेक्ट वाला होगा, हर घटना दो बार होने के योग नजर आ रहे हैं, यानी कि दो बार आपको नया प्रोजेक्ट मिल सकता है। पहले साल के शुरुआत में आपको कोई प्रोजेक्ट दिया जाएगा, फिर मध्य में दूसरा प्रोजेक्ट दिया जाएगा। इसी प्रकार से दो जॉब के आपको ऑफर प्राप्त होंगे। इसी प्रकार से डबल आपकी पद वृद्धि या धन वृद्धि होगी। साल के शुरुआती महीने में भी धन वृद्धि, पद वृद्धि और अंतिम साल जाते समय भी आपको धन वृद्धि, पद वृद्धि कराएगा। साथ ही साथ विपरीत राजयोग के कारण अचानक साल 2024 में आपको मैनेजमेंट के द्वारा बड़ा पद दिया जा सकता है, कोई बड़ी जिम्मेवारी साल 2024 में दी जा सकती है। फरवरी से लेकर और अक्टूबर के बीच में ये योग बनता है। साथ ही साथ देखा जाए तो एक्स्ट्रा इनकम, एक्स्ट्रा इनकम के भी साल 2024 में नौकरी के साथ में पार्ट टाइम कुछ करने के भी आपके योग बनते हैं, यानी उससे भी आपको लाभ होगा। तो कुल मिला के जितने भी मेष राशि वाले नौकरी करते हैं उनके लिए साल 2024 यू टर्न वाला बढ़िया साल रहने वाला है।
जी आप ना दो शब्द गुरु जी के बारे में कहेंगे जो आपका अनुभव रहा है और कब से आप गुरु जी से मिले हैं?
हाँ जी। हाँ जी। मैं इनसे 2011 में मिला था मई के महीने में, ठीक है जी।
जी।
और जब से मैं इनसे मिला था और मैंने इनको अपनी जन्मपत्री दिखाई है तो उस उस जन्मपत्री के आधार पे मेरे पे राहु की बहुत ज़्यादा दिशा ख़राब थी।
जी। जी।
तो उन्होंने मेरे को पंडित जी ने मेरे को गोमेद की सलाह दी थी और मेरे को अंगूठी ग्रहण करवाई, पहनाई थी।
सलाह दी थी। पहनाई हाँ जी।
जब से मैंने अंगूठी ग्रहण करी है, मेरा जब से व्यापार में, घर में, बच्चों में सबसे अच्छा बढ़िया मेरा तालमेल चल रहा है और अब तक अच्छा चलता है।
चल रहा है। जी जी। जी।
और मैं फिर वापसी पंडित जी से मिलने के लिए आया हूँ।
जी जी।
तो उनके आशीर्वाद से मेरा काम वाम बढ़िया चल रहा चल रहा।
चलो। अच्छा अच्छा चलो बहुत बहुत धन्यवाद। माता रानी की कृपा रहे हमेशा आपका काम अच्छा चले।
हाँ जी।
जय माता।
जय माता दी।
आठवीं घटना के बारे में बात कर लेते हैं तो आठवीं घटना है मेष राशि का दाम्पत्य जीवन। साल 2024 में कैसा रहेगा इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो वैसे अगर जनरली देखा जाए तो मेष राशि का दाम्पत्य जीवन अच्छा और बुरा दोनों तरह का रहता है। मेष राशि के जो पुरुष होते हैं उनका दाम्पत्य जीवन नॉर्मल रहता है, ठीक ठाक रहता है। मेष राशि वाली जितनी भी स्त्रियां हैं उनका दाम्पत्य जीवन संघर्ष में रहता है। या तो पति से देखा जाए तो पूरा सपोर्ट नहीं मिलता, या पति से देखा जाए तो कहीं ना कहीं दाम्पत्य सुख में कमी रहती है, पति विदेश में रहता है, पत्नी यहाँ रहती है, कुछ ना कुछ कमी नजर आएगी। और 35 साल के बाद जो मेष राशि वाली महिलाएं होती है वो अपने दम पर नाम अर्जित करती है, अपने परिवार को चलाती है। तो कुल मिला के देखा जाए तो मेष राशि वाली महिलाओं का थोड़ा दाम्पत्य जीवन गड़बड़ रहता है। लेकिन साल 2024 में देखा जाए तो दाम्पत्य सुख के अनुसार देखा जाए तो ये वर्ष बहुत अच्छा नहीं है मेष राशि वाली जातक और जातिकाओं का। इस वर्ष पार्टनर से आपके ज्यादा वा, वाद विवाद रह सकते हैं, चाहे लव कपल हो चाहे पति पत्नी हो। पार्टनर से कहीं ना कहीं किसी टॉपिक को लेकर, माता पिता को लेकर या फैमिली मेंबर को लेकर जनवरी से ही वाद विवाद दिखाई देंगे, या फिर पार्टनर को हेल्थ के इश्यू जनवरी से ही शुरू होंगे। साल 2024 में देखा जाए जीवन में किसी और की एंट्री भी हो सकती है, यानी कि आपके रिलेशन में दरार पड़ सकती है। खासकर देखा जाए फरवरी से अक्टूबर तक ये योग बनता है, यानी मेष राशि वाले जातक और जातिकाओं के जीवन में किसी और से उनका अट्रैक्शन हो सकता है, किसी और से लगाव हो सकता है, किसी से मित्रता हो सकती है, जिससे परिवार के अंदर परिवार वालों या पति पत्नी या प्रेमी प्रेमिकाओं के बीच में दरार पड़ सकती है उस व्यक्ति से। तो थोड़ा सूझबूझ से आपको काम करने की जरूरत है, याद रखिएगा। कुल मिला के देखा जाए तो साल 2024 रिलेशन के लिए बहुत अच्छा साल नहीं है। नए संबंध आपके बन सकते हैं। मन पसंद जो व्यक्ति है, जिस टाइप का आपको व्यक्ति चाहिए वो अब आपको प्राप्त होगा, यानी साल 2024 में प्राप्त होगा। अब आपके ऊपर एक डाउट रहेगा पूरे साल कि मुझे पिछला रिलेशन कंटिन्यू करना चाहिए, नए रिलेशन की ओर आगे बढ़ जाना चाहिए, ये डिपेंड ऑन you. तो आपको इसके लिए अपनी कुंडली भाई दिखानी पड़ेगी, तब जाके ही आपको इसका सटीक समाधान मिलेगा। यहाँ दुविधा है। अब बात कर लेते हैं स्टूडेंट की। तो स्टूडेंट जो विद्यार्थी हैं, साल 2024 कैसा रहने वाला है? तो साल 2024 विद्या करियर में बड़ा सफलतादायक साल रहने वाला है। यानी सरकारी नौकरी में अगर आप अप्लाई करते हैं, मेहनत करते हैं, तो आपको अच्छी सफलता मिलेगी, प्रतियोगिता परीक्षा में भी आपको अच्छा अंक प्राप्त होगा। साथ ही साथ विदेश यात्रा के भी आपके योग बनते हैं। यानी कुल मिला के साल 2024 आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, जैसा आप चाहते हैं वैसा रहेगा। नए मित्र भी बनेंगे, आपका स्थान परिवर्तन भी होगा, आपका हॉस्टल का परिवर्तन भी होगा। और सबसे बड़ी चीज, जो विद्यार्थी कंफ्यूजन में है कि मुझे ये स्ट्रीम नहीं करनी है, मैंने ये सब्जेक्ट गलत ले लिया है, तो बड़ा फील्ड में परिवर्तन भी आपका साल 2024 में ही होगा। भाई जो निर्णय होगा वो साल 2024 में होगा। 8 नंबर का साल है, इसमें आप अपनी फील्ड भी चेंज कर सकते हैं, ऐसा योग नजर आ रहा है। आप बात कर लेते हैं 10वीं और अंतिम घटना के बारे में, वो होगी व्यापारी। जो लोग भाई बहन अपना व्यापार करते हैं, दुकान चलाते हैं, तो साल 2024 उनके लिए कैसे रहने वाला है। वैसे अगर देखा जाए नॉर्मली मेष राशि वाले जो लोग होते हैं वे व्यापार के में बड़े लकी साबित होते हैं, मार्केटिंग स्ट्रेटेजी में बड़े महारत होते हैं, तो कहीं ना कहीं अपना काम ये वैसे भी चला लेते हैं। अपने काम या बुद्धि से या किसी न किसी सूझबूझ से, समझदारी से बड़े कॉन्ट्रैक्ट ये अपने काम में ले लेते हैं। यानी कहीं ना कहीं मेष राशि वाले जाता क्योंकि स्वतंत्र विचारधारा वाले होते हैं, अपना काम करते हैं और उसमें सफल हो जाते हैं। रिस्क लेने की प्रवृत्ति इनको बड़ा बना देती है, याद रखिएगा। तो कुल मिला के वैसे तो जनरली मेष राशि वाले चाहे अपनी दुकान चलाए, फैक्ट्री चलाए या या शोरूम चलाए, वो अपना काम कैसे ना कैसे बाय ट्रिक बाय हुक के अच्छा कर ही लेंगे। साल 2024 में देखा जाए तो संपूर्ण वर्ष शनि द्वारा शश योग बन रहा है। यानी कि देखा जाए साल 2024 में कोई नया प्रोडक्ट आप लॉन्च कर सकते हैं या नए प्रोडक्ट में आपका फोकस रहेगा, नए काम में आपका का इन्वेस्टमेंट रहेगा और उसको चलाने में आपका भरसक प्रयास रहने वाला है। साल 2024 में देखा जाए व्यापार में आपको सर्वश्रेष्ठ रिजल्ट मिलने वाला है। यानी व्यापार में आप जो भी मेहनत करेंगे उसमें आपको बड़ी डीलें मिलेंगी, अच्छा सेल्स रहेंगी, आपके एम्प्लॉय अच्छे परफॉर्मेंस रहेगी। तो साल 2024 अपने काम के लिए सर्वश्रेष्ठ साल है क्योंकि 8 नंबर का साल है। साथ ही साथ आप कहीं पर धन निवेश भी करेंगे, काम को बढ़ाने के लिए विज्ञापन भी करने वाले हैं, मार्केटिंग की स्ट्रेटजी भी अपनाने वाले हैं, यानी मार्केटिंग में भी मोटा धन इन्वेस्ट करने वाले हैं और उससे लाभ लेने वाले हैं। और रिटर्न अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं आपको जून 2023 से और दिसंबर 2023 तक आपने जो धन प्रोडक्ट में लॉन्च किया है या मार्केटिंग में जो धन लगाया है उसका रिटर्न आपको जून 2024 से लेकर और दिसंबर 2024 तक प्राप्त होगा। तो कुल मिलाकर व्यापारियों के लिए भी देखा जाए साल 2024 आठ नंबर का साल बहुत अच्छा है। बहुत से व्यापारी बड़ा रिस्क लेने वाले हैं, बड़ा काम शुरू करने वाले हैं, जिसका रिटर्न उनको जून के बाद अच्छा प्राप्त होगा। तो कुल मिलाकर व्यापारियों के लिए भी मेहनत वाला, बड़े मोटे रिस्क वाला साल 2024 रहने वाला है। तो ये था मित्रों साल 2024 में मेष राशि की संपूर्ण 10 भविष्यवाणियां। कार्यक्रम अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर फेसबुक में देख रहे हैं तो शेयर जरूर करें इस पोस्ट को। जय माता दी, हैप्पी न्यू ईयर।
मेरा नाम शिबा पठान है और मैं एक स्टूडेंट हूँ। बचपन से मेरा पढ़ाई में बिल्कुल दिल नहीं लगता था। मेरे मम्मी पापा बहुत परेशान थे मेरी पढ़ाई के लिए। फिर एक दिन मेरी मम्मी ने गुरुजी का प्रोग्राम देखा और मुझसे कहा कि मैं उनके उपायों को फॉलो करूँ। लेकिन मैं इन सब चीज़ों में नहीं मानती, ज्योतिष, एस्ट्रोलॉजी, मैं इन सब चीज़ों में नहीं मानती, क्योंकि मेरे कोई फ्रेंड्स या जर्मनी में कोई लोग इन सब चीज़ों को नहीं मानते। लेकिन मम्मी के फोर्स करने पे मैंने उन उपायों को फॉलो किया तो आज मुझे अपने अंदर बहुत बदलाव महसूस होता है। मेरा पढ़ाई में भी बहुत दिल लगता है और मैं अब ज्योतिष विद्या को मानने लगी हूँ। इसलिए मैं गुरु जी का कोटि कोटि प्रणाम करती हूँ कि उन्होंने मुझे ये उपाय बताए।